प्यारे बच्चों, class 12th mock test history short mock test 7, इसके पहले इतिहास का 6 Mock Test कंप्लीट हो चुका है। आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहां से आप लोग देख सकते हैं या वीडियो के लास्ट में भी मिल जाएगा। चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। तो देखते हैं, ये एग्ज़ाम जो है 19/12/2023 को हुआ था और इसके प्रश्नों और आंसर को देख लेते हैं। ये आपका परीक्षा उपयोगी है, फाइनल परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट है। तो आपका पहला क्वेश्चन था, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका कब गए? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा 1893 में। दूसरा क्वेश्चन है, अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन में गांधी ने कितने प्रतिशत बोनस को सही ठहराया था? तो सही ठहराया था आपका 35% बोनस को। तीसरा क्वेश्चन है, साइमन कमीशन का गठन कब हुआ था? तो इसका गठन जो है 1927 को हुआ था। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। तो उनके राजनीतिक गुरु जो थे वो थे आपका गोपाल कृष्ण गोखले। ये बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। चौरा चौरी की घटना कब हुई? ये भी बहुत बार एग्जाम में आया है, तो इसको आप लोग याद रखिए, 5 फरवरी 1922 को। ये जो आंसर है वो Mock Test का जो क्वेश्चन बनाए हैं सर, उन्हीं के द्वारा ये जारी किया गया है और उन्हीं के आंसर को आप लोगों को बता रहा हूँ। छठा क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी? तो इनको जो महात्मा की उपाधि है वो रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी। निम्न में कौन सी घटना सबसे अंत में घटी? मतलब सीरियल क्रम में देख लेना है, और सबसे अंत में जो घटना घटा है वो है मोपला विद्रोह। बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल विभाजन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1905 को बंगाल का विभाजन हुआ था। दिल्ली भारत की राजधानी कब बना? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको याद रखिएगा, 1911 को। दांडी यात्रा का संबंध किस आंदोलन से है? तो दांडी यात्रा का जो संबंध है वो सविनय अवज्ञा आंदोलन से है। पूना पैक्ट कब हुआ? पूना पैक्ट जो है आपका 26 सितंबर 1932 को हुआ। स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई? तो स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 को हुई। काला कानून किसे कहा गया? काला कानून जो है वो है आपका रॉलेट एक्ट को काला कानून कहा गया। भारत छोड़ो आंदोलन कब आरंभ हुआ? तो ये आरंभ हुआ 1942 को।
महात्मा गांधी प्रथम और अंतिम बार कब कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो ये बने थे 1924 को। और लास्ट क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है, कांग्रेस ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो ये लिया था दूसरा। ये था आपका ऑब्जेक्टिव। अब अति लघु उत्तरीय प्रश्न 17 नंबर क्वेश्चन है, तीन काठिया पद्धति से आप क्या समझते हैं? तो चंपारण में नील की खेती की प्रमुख प्रणाली तीन काठिया प्रणाली थी। इसमें किसान को अपनी भूमि के 3 कट्ठे प्रति बीघा, मतलब 1 बीघा बराबर 20 कट्ठा, यानी अपनी भूमि के 6/20 हिस्से में नील की खेती करने की बाध्यता थी। इसके लिए कोई कानूनी आधार नहीं थे, यह केवल नील फैक्ट्री के मालिकों या प्लांटरों की इच्छा पर तय किया गया था। 18 नंबर क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के दो कारण बताएं। तो महात्मा गांधी के नेतृत्व में 1921 ईस्वी में पंजाब और तुर्की के साथ हुए अन्यायों का प्रतिकार और स्वराज की प्राप्ति के उद्देश्य से असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ, जिसके कारण निम्नलिखित है। पहला है खिलाफत का मुद्दा, दूसरा पंजाब में सरकार की बर्बर कार्रवाइयों के विरुद्ध न्याय प्राप्त करना और अंततः तीसरा है स्वराज की प्राप्ति करना। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है आपका 19 नंबर और लास्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता आंदोलन में महात्मा गांधी की भूमिका का वर्णन करें। तो महात्मा गांधी ने ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के विरुद्ध भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। वह 1920 के दशक में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में एक प्रमुख व्यक्ति के रूप में उभरे और अहिंसा, सविनय अवज्ञा के अपने सिद्धांतों के लिए जाने गए। गांधी ने वर्ष 1930 में नमक मार्च सहित कई सफल अभियानों का नेतृत्व किया था, जिसमें उन्होंने और उनके अनुयायियों ने नमक उत्पादन पर ब्रिटिश एकाधिकार का विरोध करने के लिए अरब सागर तक मार्च किया था। इस अभियान के परिणाम स्वरूप भारतीय नमक अधिनियम को निरस्त कर दिया गया और ब्रिटिश सरकार ने इस संदर्भ में अधिक स्वायत्तता की भारतीय मांगों को मान लिया। भारत के स्वतंत्रता संग्राम को आकार देने वाली इनकी विचारधाराएं और रणनीतियाँ। पहला है अहिंसा। गांधी का अहिंसा का दर्शन के राजनीतिक और सामाजिक मान्यताओं के मूल में था। उनका मानना था कि हिंसा केवल अधिक हिंसा को जन्म देती है और अहिंसा प्रतिरोध समाज में बदलाव लाने का एक अधिक प्रभावी तरीका है। गांधी के अहिंसक दृष्टिकोण ने विश्व भर में कई अन्य नागरिक अधिकारों और मुक्ति आंदोलनों को प्रभावित किया। सत्याग्रह। सत्याग्रह जिसका अर्थ है सत्य पर टिके रहना, अहिंसक प्रतिरोध का एक तरीका था जिसे गांधी ने विकसित किया था, जिसका भारत के स्वतंत्रता संग्राम में बड़े पैमाने पर उपयोग किया गया था। इसमें अन्यायपूर्ण कानूनों और दमनकारी नीतियों को चुनौती देने के लिए सविनय अवज्ञा, हड़ताल, बहिष्कार और अन्य अहिंसक साधनों का उपयोग किया जाना शामिल था। सत्याग्रह का उद्देश्य उत्पीड़नकर्ताओं के हृदय को परिवर्तित करना था और बल या जबरदस्ती के बजाय अंतरात्मा से संघर्ष करना था।
अगला है असहयोग। तो असहयोग एक अन्य रणनीति थी जिनका उपयोग गांधी भारत में ब्रिटिश सत्ता को चुनौती देने के लिए करते थे। उन्होंने भारतीयों से ब्रिटिश वस्तुओं, संस्थाओं और कानूनों का बहिष्कार करने और करों का भुगतान न करने या ब्रिटिश द्वारा संचालित चुनावों में भाग न लेने का आह्वान किया था। असहयोग आंदोलन का उद्देश्य भारतीय स्वतंत्रता हेतु ब्रिटिशों पर दबाव बनाना था। उसके बाद है सविनय अवज्ञा। तो सविनय अवज्ञा अहिंसक प्रतिरोध का एक रूप है जिसमें अन्यायपूर्ण कानूनों या विनियमों को तोड़ना और उन कार्यों के परिणामों को स्वीकार करना शामिल था। गजबंदी ने वर्ष 1930 में नमक मार्च का नेतृत्व किया था। यहाँ गजबंदी गलत लिखा हुआ है, गांधी जी होना चाहिए। गांधी जी ने वर्ष 1930 में नमक मार्च का नेतृत्व किया था, जिसमें उन्होंने और हजारों अनुयायियों ने ब्रिटिश नमक कानूनों की अवहेलना के क्रम में अपना नमक बनाने के लिए अरब सागर तक मार्च किया था। गांधी की रणनीति में सविनय अवज्ञा एक शक्तिशाली उपकरण था और इसमें स्वतंत्रता आंदोलन हेतु जन समर्थन जुटाने में सहायता की थी। निष्कर्ष का स्पेलिंग थोड़ा यहाँ गलत है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी का योगदान अतुलनीय था। अहिंसा और सविनय अवज्ञा के उनके दर्शन तथा असहयोग एवं सविनय अवज्ञा की उनकी रणनीति और उनके नेतृत्व ने भारतीय जनता को एकजुट करने के लिए ब्रिटिशों को भारतीयों की मांगों को मानने के लिए मजबूर किया था। गांधी की विरासत आज भी विश्व भर के लोगों को न्याय और स्वतंत्रता के लिए लड़ने हेतु प्रेरित करती है। तो बच्चों, ये थे आपके 7वां हिस्ट्री Class 12 का Mock Test के प्रश्नों के उत्तर। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए उपयोगी साबित होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए, बाय बाय।